हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Study With Ram में। तो आज हम लोग करने वाले हैं भौतिक विज्ञान का कक्षा बारह का तीसरा चैप्टर, ठीक है, जिसका नाम है विद्युत धारा। विद्युत धारा तो देखते हैं, इसमें पहला हेडिंग है मुक्त इलेक्ट्रॉन। मुक्त इलेक्ट्रॉन क्या होता है? पहला हेडिंग है मुक्त इलेक्ट्रॉन। मुक्त इलेक्ट्रॉन किसे कहते हैं? तो देखेंगे परमाणु के जो इलेक्ट्रॉन कक्षा को छोड़कर, कक्ष को छोड़कर संपूर्ण पदार्थ में गति कर सकते हैं, उन्हें मुक्त इलेक्ट्रॉन कहते हैं। और सुचालक पदार्थ में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या अधिक होती है, जबकि कुचालक पदार्थ में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या शून्य होती है। तो ये बात आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, विद्युत धारा किसे कहते हैं? विद्युत धारा तो इसमें लिखा है आवेश प्रवाह की दर को, आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। ये आप कक्षा दस में भी पढ़ चुके होंगे। इसका सूत्र होता है I बराबर Q बटा टी। ये इसका सूत्र है I बराबर Q बटा टी, और इसका मात्रक है कूलाम प्रति सेकंड, कूलाम प्रति सेकंड। और ये है इस अदिश राशि है, जो विद्युत धारा है ये अदिश राशि है। आगे बढ़ते हैं, विद्युत धारा की दिशा, तो ऋणावेश के चलने के विपरीत दिशा में तथा धनावेश के चलने की दिशा में धारा प्रवाहित होती है। तो इसमें कहा गया है कि अगर ये कोई ऋण आवेश है, अगर ये इस दिशा में चल रहा है तो जो विद्युत धारा होगी ये इसके विपरीत दिशा में गति करेगी। और अगर मान लीजिए धन आवेश है, ये जिधर गति करेगा उधर ही धारा भी गति करेगा। तो ये कहा गया है। धारा का अन्य सूत्र अब देख लेते हैं कि अलग-अलग सूत्र धारा के कौन से हैं। तो पहला सूत्र तो हम लोग पढ़ लिए कि I बराबर Q बटा टी। तो दूसरा सूत्र है I बराबर, आप I बराबर पढ़ेंगे आप एन ई बटा टी। एन ई बटा टी क्यों आया कि क्योंकि यहाँ पे देखिए Q बराबर होता है एन ई, Q बराबर होता है एन ई और I बराबर Q बटा टी। तो Q के जगह पे इसका मान रखने पे आया है Q बर, I बराबर एन ई बटा टी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तीसरा, तीसरा फार्मूला है विद्युत धारा का कि I बराबर क्यू वी बटा टू पाई आर. कोई आर त्रिज्या, मतलब इसमें कहा गया है कि अगर कोई आर त्रिज्या का, ये आर त्रिज्या का कोई गोला है, इसके चारों तरफ अगर कोई इलेक्ट्रॉन ऐसे चक्कर लगा रहा है, कोई भी इलेक्ट्रॉन, तो उससे, उसके कारण बहने वाली धारा कैसे निकालेंगे? तो इसके लिए सूत्र है I बराबर क्यू बटा टू पाई आर, जहाँ पे वी है इलेक्ट्रॉन का वेग और Q है वो इलेक्ट्रॉन आवेश और आर इसकी त्रिज्या है, टू पाई तो नियतांक है। अगला है अगला सूत्र है चौथा, यदि कोई आवेश वृत्ताकार पथ पर एफ आवृत्ति से गतिशील हो, अगर कोई इलेक्ट्रॉन आवृत्ति के साथ गतिशील है तो उसके लिए सूत्र है आई बराबर क्यू एफ। ठीक है, ये सूत्र याद रखिएगा। अब पांचवा सूत्र है विद्युत धारा ज्ञात करने का, आई बराबर N E A V D, जहाँ पे इसमें लिखा गया है कि यदि किसी चालक तार में एकांक आयतन में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन हो तो उसके कारण प्रवाहित होने वाली धारा का मान कैसे निकालेंगे। तो आई बराबर यहाँ पे लिखा है आई बराबर N E A V D, जहाँ एन एकांक आयतन में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या है और ए जो है तार का क्षेत्रफल है और वी डी जो है वो अनुगमन वेग है। आगे बढ़ते हैं, उष्मीय वेग क्या होता है। ये सब एक एक नंबर के क्वेश्चन आते हैं बोर्ड एग्जाम में, तो याद रखिएगा। उष्मीय वेग किसे कहते हैं, तो लिखा है सेल की अनुपस्थिति में मुक्त इलेक्ट्रॉन जिस वेग से अनियमित दिशा में गति करते हैं उसे उष्मीय वेग कहते हैं। मान लीजिए कोई ये चालक तार है, ये सेल की अगर इसमें सेल ना लगा लगा हो तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होंगे वह अनियमित दिशा में उधर उधर ऐसे गति करते रहेंगे, तो उसी को उष्मीय वेग कहते हैं। और इस उष्मीय वेग का मान होता है ten to the power five metre per second, ten to the power five metre per second उष्मीय वेग का मान होता है। आगे बढ़ते हैं, आगे है अनुगमन वेग क्या होता है। अनुगमन वेग क्या होता है, तो सेल की उपस्थिति में, अभी हम लोग पढ़े हैं सेल की अनुपस्थिति में तो वो उष्मीय वेग था, यहाँ पे अनुगमन वेग है तो ये है कि सेल की उपस्थिति में मुक्त इलेक्ट्रॉन निम्न विभव से उच्च विभव की ओर जिस सूक्ष्म वेग से गति करते हैं उसे अनुगमन वेग कहते हैं। इसे वी डी से लिखते हैं और इसका मान होता है ten to the power minus four metre per second. तो समझे आप क्या कहा गया का मतलब क्या कहा गया है इसमें, तो इसमें है कि सेल की उपस्थिति में मुक्त इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो जब किसी चालक तार में अगर सेल लगा दिया जाता है तो उसके अंदर के जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं एक ही दिशा में ऐसे गति करने लगते हैं। ठीक है, उसी को कहा गया है अनुगमन वेग और इसका मान होता है ten to the power minus four metre per second. आगे है श्रांत काल क्या होता है। श्रांत काल तो देखते हैं, सेल की यहाँ पे लिखा गया है सेल की उपस्थिति में मुक्त इलेक्ट्रॉन चालक तार में उपस्थित धन आयन से टकराते हुए चलते हैं। दो क्रमागत टक्करों के बीच लगे हुए समय को श्रांत काल कहते हैं। इसे टाउ से दिखाते हैं। इसका मान ten to the power minus fourteen second होता है। तो कहा गया है अगर मान लीजिए कोई चालक तार है, इसमें जो धन आयन है, ये धन आयन जो हैं ये टकराते हुए चलते हैं, तो यहाँ इस धन आयन से इस धन आयन के बीच टक्कर होने में जो समय लगता है उसी को श्रांत काल कहते हैं। और, और इस श्रांत काल का मान होता है ten to the power minus fourteen second, ये श्रांत काल होता है।
और इसे टाउ से व्यक्त करते हैं, आपको पता है इधर टाउ से व्यक्त करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। धारा घनत्व, धारा घनत्व क्या है? तार के किसी बिंदु के एकांक क्षेत्रफल से प्रवाहित होने वाली धारा को धारा घनत्व कहते हैं। इसे स्मॉल जे से दिखाते हैं। यहाँ स्मॉल जे बराबर होता है आई बटा ए एम, इसका मात्रा होगा एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो धारा घनत्व क्या होता है? एकांक, यहाँ कोई चालक तार है, इसके एकांक क्षेत्रफल से प्रवाहित होने वाली धारा को, कोई एक आप क्षेत्रफल ले लो, उसके एकांक क्षेत्रफल से प्रवाहित होने वाली धारा को धारा घनत्व कहते हैं और इसे स्मॉल जे से व्यक्त करते हैं। और स्मॉल जे बराबर होता है आई बटा ए और इसका मात्रक है यहाँ पे एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर, इसका मात्रक है। और यह एक सदिश राशि होती है और इसकी दिशा धारा की दिशा में ही होती है। अगर धारा इधर जा रहा है तो धारा घनत्व भी इधर ही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध क्या है? धारा और अनुगमन वेग में संबंध क्या है, इसको देखते हैं। तो लिखा है माना एल लंबाई तथा ए क्षेत्रफल के तार में, ठीक है, माना एल लंबाई, ऐसे एल लंबाई का एक तार ले लिए और इसका क्षेत्रफल मान लिया कि ए है। इसके तार में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या एकांक आयतन में एन है। किसी एकांक आयतन में इसका मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या एन है। तो, तो आगे देखते हैं, लिखा है एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या है एन, ठीक है, एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या है एन और ए एल आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या हो जाएगा A L into N, A L N हो जाएगा। और हमको पता है यह सूत्र की आवेश जो होता है क्यू बराबर N into N into E by T, ये पता है। तो यहाँ से यहाँ जो एन है उसका मान रखेंगे, एन यहाँ पे एक संख्या है, ठीक है, और ई इलेक्ट्रॉन है, टी समय है। तो आगे बढ़ेंगे तो होगा यहाँ संख्या, तो यहाँ पे संख्या जो संख्या लिखा है इसके जगह पे ए एल एन लिख देंगे, ठीक है। तो क्यू बराबर हो जाएगा ए एल एन ई बटा में टी। और आप लोगों को पता है कि आई बराबर होता है क्यू बटा टी, ये आपको पता है आई बराबर क्यू बटा टी अभी पीछे बताया गया है। तो आई बराबर यहाँ पे ए एल एन ई बटा हो जाएगा टी, ठीक है, क्यू बराबर, तो यहाँ पे और आगे बढ़ेंगे तो होगा, देखिए आगे बढ़ेंगे तो होगा आई बराबर A V D N E, और अगर इधर से ए को पक्षांतर करेंगे तो हो जाएगा आई बटा ए, और आई बटा ए होता है जे के बराबर, तो जे धारा घनत्व है, तो धारा घनत्व का फॉर्मूला यहाँ से मिला V D into N E. ये धारा घनत्व तथा अनुगमन वेग में संबंध है, और धारा तथा अनुगमन वेग में संबंध यहाँ पे है ये वाला।
तो इसको आप एक बार देख लीजिएगा, डेरिवेशन कैसे हुआ है, ये एग्ज़ाम में बहुत बार आता है। आगे बढ़ते हैं, लिखा है ओम का नियम क्या है। लिखा है किसी चालक तार की भौतिक अवस्थाएं अपरिवर्तित हो तो तार के सिरे पर लगाया गया विभव तथा इसके कारण तार में प्रवाहित होने वाली धारा का अनुपात सदैव अचर होता है और इस अचर को तार का प्रतिरोध कहते हैं, जिसे आर से दिखाते हैं। तो इसमें कहा क्या गया है कि अगर कोई चालक तार है, इसका अगर सभी भौतिक अवस्थ भौतिक अवस्थाएं स्थिर रहें, परिवर्तित ना करें, तो इसमें प्रवाहित होने वाली प्रवाहित तो इसके सिरों पर अगर कोई चालक तार है, मान लीजिए चालक तार है और इसके सिरों पर लगाया गया जो विभव है उसका अनुपात और इसमें प्रवाहित होने वाली धारा ये बराबर होता है आर के। आखिर ये कब बराबर होगा? जब चालक तार की सभी भौतिक अवस्थाएं अपरिवर्तित रहें, उसको बदला न जाए, ताप समान रहे, दाब सम, समान रहे, सब कुछ समान रहेगा जब, तो आर बराबर होता है वी बटा आई। यही है ओम का नियम। ठीक है, यहाँ आर बराबर होता है वी बटा आई और इसे ओम मतलब आर का मात्रक ओम होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ओमी परिपथ क्या होता है। तो जो परिपथ ओम के नियम का पालन करते हैं उसे ओमी परिपथ कहते हैं। हो गया। आगे है ओमी परिपथ के लिए विभव तथा धारा के बीच खींचा गया वक्र सदैव सरल रेखा में होता है। ये पूछा गया है एक बार कि जो ये जो ओमी परिपथ होता है उसके लिए विभव तथा धारा के बीच खींचा गया ग्राफ, विभव तथा धारा के बीच खींचा गया ग्राफ, मान लीजिए विभव है और ये धारा है, इसके बीच खींचा गया ग्राफ जो होता है सदैव सरल रेखा में ऐसे होता है, यही कहा गया है। और अनओमी परिपथ में क्या होता है, जो परिपथ ओम के नियम का पालन नहीं करते हैं इन परिपथ को मतलब इसे अनओमी परिपथ कहते हैं। और इन परिपथ के लिए वी तथा आई के बीच खींचा गया वक्र जो होता है सरल रेखा में नहीं होता। और अनओमी परिपथ के कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं कि ये बल्ब है, बल्ब इधर है, बल्ब है, डायोड बल्ब है, ट्रायोड बल्ब है, यक्स किरण नली है, ये सब अनओमी परिपथ के एग्जाम्पल हैं। और इसके बीच कहा गया कि अनओमी परिपथ का जो ग्राफ बनता है वो ऐसे बनता है, सरल रेखा में नहीं बनता है। आगे देखते हैं गत्यात्मक प्रतिरोध क्या है। अनओमी परिपथ के लिए विभव के मान में होने वाले परिवर्तन तथा धारा के मान में होने वाले परिवर्तन के अनुपात को गत्यात्मक प्रतिरोध कहते हैं। मतलब आर बराबर होता है डेल्टा वी बटा डेल्टा आई, इसी को गत्यात्मक प्रतिरोध कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, ओम के नियम की उत्पत्ति, ओम के नियम की उत्पत्ति कैसे हुई इसको देखते हैं हम। तो लिखा गया है, जब चालक के सिरों पर विभवांतर नहीं लगाया जाता है तो चालक के अंदर उपस्थित सभी मुक्त इलेक्ट्रॉन अनियमित दिशा में गति करते हैं, इसलिए इनका औसत प्रारंभिक वेग शून्य होता है, अर्थात स्मॉल you बराबर जीरो। जब इनका औसत वेग निकाला जाएगा तो जीरो आएगा। आगे बढ़ेंगे तो लिखा है, सेल लगाने के कारण सभी मुक्त इलेक्ट्रॉन जो होते हैं अनुगमन वेग से गति करते हैं। तो अनुगमन v बराबर हो जाएगा वी डी, यहाँ पे वी डी अनुगमन वेग है। और गति के समीकरण से देखेंगे v बराबर u प्लस ए टी से आएगा, v के जगह पे हो जाएगा वी डी, तो वी डी बराबर होगा और u का मान है उधर ऊपर जीरो, तो वी डी बराबर हो जाएगा वी डी बराबर zero plus A into tau. यहाँ पे गति के समीकरण से v बराबर u प्लस ए टी से v के जगह पे वी डी हो गया और यहाँ पे u का मान ऊपर जीरो आया है, जीरो रखा गया, और a, a के जगह पे हम लोग a ही रखेंगे क्योंकि उसका मान है दिया, और t, t के जगह पे टाउ रखेंगे जो श्रांत काल है। तो ये समीकरण मिला आपको कि वी डी बराबर होता है ए इंटू टाउ। ये समीकरण ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं तो आगे लिखा है, सेल के कारण तार के अंदर वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा जो मुक्त इलेक्ट्रॉन पर बल उत्पन्न करेगा। तो सेल के अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉन पर बल लगेगा एफ बराबर इंटू क्यू, ये सूत्र पिछले चैप्टर में पढ़ा गया, एफ बराबर ई इंटू क्यू। और आप लोग जानते हैं कि एफ बराबर एम ए भी होता है, और ई तो अपनी जगह पे है, क्यू के जगह पे इलेक्ट्रॉन चल रहा है तो इसलिए यहाँ पे ई लिखा गया है इलेक्ट्रॉन। तो एम ए बराबर होगा ई इंटू ई, और यहाँ से ए का मान निकालेंगे, ए बराबर होगा कैपिटल ई बट इंटू में स्मॉल ई बटा में एम, और यहाँ ए का मान समीकरण एक में जब रखेंगे तो मिलेगा वी डी बराबर capital E into small E बटा में एम इंटू टाउ। तो विभव प्रवणता के सूत्र से होगा यहाँ पे ई बराबर डेल्टा वी बटा डेल्टा एक्स से होगा ई बराबर वी इंटू एल, क्योंकि एल लंबाई का तार लिया गया है, यहाँ से हो जाएगा ई बराबर वी बटा एल। और जब मान रखेंगे तो यहाँ पे आएगा वी डी बराबर, इसका जब मान रखेंगे वी डी बराबर वी ई बटा एल एम इंटू टाउ, ये आया। और आई बराबर आएगा यहाँ पे तो आई बराबर N E A V D, और इसको आगे और सॉल्व करेंगे तो ये, ये फॉर्मूला आएगा, ठीक है। तो आई बराबर N E A V E tau बटा एल एम, और यहाँ पे जब ई, यहाँ पे एक ई है, यहाँ पे ए एक ई, इसको और सॉल्व करेंगे तो आएगा आई बराबर N E A N E square A V tau बटा एल एम, ठीक है। और, और यहाँ पे वी को जब पक्षांतर करेंगे तो आई वी बटा हो जाएगा N E square A tau बटा में एल एम। और इसको जब पलटेंगे, क्योंकि अभी ये शुद्ध नहीं है, तो जब पलटेंगे तो वी बटा आई बराबर हो जाएगा एल एम बटा में N E square A tau. और ये जो और ये जो वी बटा आई है ये होता है आर के बराबर, और ये जो एल एम बटा N E square A tau है ये ये होता है आर के बराबर। सॉरी, ये जो ये जो एल एम बटा में N E square A tau है ये होता है आर के बराबर, और वी आई तो अपनी जगह पे रहेगा, तो हो जाएगा आर बराबर वी बटा आई। यही सूत्र है ओम का नियम, ठीक है। यहाँ पे दिया है कि आर का मान कितना होता है, तो आर का मान होता है एल एम बटा में N E square A tau. आगे बढ़ते हैं, प्रतिरोध का ताप पर प्रभाव, कि प्रतिरोध का ताप पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो प्रतिरोध ताप पर निर्भर करता है, तो सबको पता है। तो प्रतिरोध का ताप पर प्रभाव में पहला हेडिंग है धातु के लिए। तो धातु पर प्रतिरोध का क्या प्रभाव पड़ता है, तो देखेंगे इसमें चालक तार का ताप बढ़ाने पर मुक्त इलेक्ट्रॉन का वेग बढ़ेगा, और जब वेग बढ़ेगा तो श्रांत काल कम हो जाएगा, और श्रांत काल कम हो जाएगा तो ताप बढ़ाने पर धातु का प्रतिरोध बढ़ता है। तो ये बात याद रखिएगा कि ताप बढ़ाने पर धातु का प्रतिरोध बढ़ता है। और धातु के लिए समीकरण है आर बराबर R zero in the bracket A plus A है अल्फा इंटू टी। तो ये है धातु के लिए समीकरण। यहाँ पे आर जीरो है जीरो डिग्री सेल्सियस पर ताप, और आर बराबर है टी डिग्री सेल्सियस पर, मतलब ताप नहीं, यहाँ पे आर जीरो आर जीरो है जीरो डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध, और आर बराबर है टी डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध यहाँ पे। और जो अल्फा है, अल्फा बराबर है प्रतिरोध का ताप ताप गुणांक। तो आगे बढ़ेंगे, मिश्र धातु के लिए प्रतिरोध कैसे निर्भर करता है, तो देखेंगे इनका भी प्रतिरोध ताप बढ़ाने पर बढ़ता है, परंतु यह वृद्धि धातु की तुलना में कम होती है। कह रहा है मिश्र धातु का भी जो ताप होता है वो बढ़ता है प्रतिरोध बढ़ाने पर, लेकिन धातु से कम बढ़ता है, ठीक है, धातु की तुलना में कम होता है, बस यही लिखा गया है। आगे है उपधातु के लिए प्रतिरोध का क्या प्रभाव पड़ता है, तो उपधातु के लिए प्रतिरोध का प्रभाव तो यहाँ पे देखेंगे, ये जो यहाँ पे जो कार्बन है, सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, ये अर्धचालक है, ठीक है, अर्धचालक कहते हैं। और अर्धचालक का प्रतिरोध जो होता है ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है, इसका प्रतिरोध इसका प्रतिरोध ताप गुणांक ऋणात्मक होता है, ठीक है। यहाँ क्योंकि यहाँ पे दिखाया गया तो जो अल्फा है ये ताप गुणांक है, और यहाँ सूत्र में लिखा गया है खुद कि आर बराबर R zero one minus alpha into T. तो यहाँ पे अल्फा माइनस में आ रहा है, इसीलिए यहाँ पे कहा गया है कि जो ताप गुणांक है इसका ऋणात्मक होता है उपधातु के लिए।
तो आगे बढ़ते हैं, किरचॉफ का नियम। ये इस चैप्टर का सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है, किरचॉफ का नियम क्या है। तो किरचॉफ के दो नियम हैं और दोनों लिखने के लिए आता है बोर्ड एग्जाम में। तो देखते हैं, किरचॉफ का पहला नियम है संधि का नियम। तो संधि के नियम में क्या कहा गया है कि किसी परिपथ के किसी संधि की ओर आने वाली सभी धाराओं का योग संधि से दूर जाने वाली सभी धाराओं के योग के बराबर होता है। कहा गया है अगर यहाँ पे कोई जंक्शन है तो यहाँ पे मान लीजिए इधर से कोई चार, चार मतलब चार प्रकार की धारा आ रही है, तो यहाँ से जाने वाली धारा के बराबर होगी। मान लीजिए इधर से आ रही थी, यहाँ पे मान लीजिए तीन तीन एम्पियर की धारा आ रही थी तीनों से, तो तीन त्रिक का नौ हो जाएगा। ये नौ एम्पियर की धारा इधर दो जा रहा है ना, तो इधर जाने वाली धारा के बराबर होगी, मतलब इधर हो जाएगा साढ़े चार साढ़े चार एम्पियर, यहाँ से चार पॉइंट पाँच चार पॉइंट पाँच यहाँ से धारा जाएगी, तो आने वाली सभी धारा जाने वाली सभी धारा के बराबर होती है। यह किरचॉफ का संधि का नियम। और वोल्टता का नियम क्या है? किसी बंद पास में प्रवाहित धारा और प्रतिरोध के गुणनफल का बीजगणितीय योग उस, उस पास में उपस्थित सभी सेलों के वैद्युत वाहक बलों के योग के बराबर होता है। ठीक है, ये है। और, और आगे बढ़ते हैं, ये तो व्हीट स्टोन ब्रिज। तो व्हीट स्टोन ब्रिज क्या होता है? व्हीट स्टोन ब्रिज ऐसा ब्रिज होता है जिसमें कोई भी दो प्रतिरोध जो होते हैं वो ना तो श्रेणी क्रम में होते हैं ना ही समांतर क्रम में होते हैं। ये है व्हीट, व्हीट स्टोन ब्रिज। तो व्हीट स्टोन ब्रिज का अगर आएगा परिभाषा लिखने के लिए तो लिखेंगे, इसमें कोई भी दो प्रतिरोध जो होता है ना तो श्रेणी क्रम में होता है ना ही समांतर क्रम में होता है। और व्हीट स्टोन अगर, अगर व्हीट स्टोन ब्रिज मान लीजिए यहाँ पे व्हीट स्टोन ब्रिज ये बनाया गया है, अगर व्हीट स्टोन ब्रिज का एक खासियत होता है कि ये जो ब्रिज है यहाँ पे अगर P यहाँ पे है और Q यहाँ पे है, या R इधर है या इधर है, अगर, अगर P बटा Q, अगर P बटा Q बराबर है R बटा S के, तो जो इसका विकर्ण है यहाँ पे विकर्ण जो है इससे धारा नहीं प्रवाहित होगी। अगर इनका अनुपात बराबर है तो विकर्ण से धारा प्रवाहित नहीं होगी, ये इसका खासियत है। तो यहाँ पे आया भी है यहाँ पे कि P बटा आर बराबर होता है Q बटा S, या फिर P Q P by Q बराबर होता है आर बटा S। आगे देखते हैं, थोड़ा आगे चलते हैं। ये वोल्ट मीटर क्या होता है, तो वोल्ट मीटर देखते हैं, वोल्ट मीटर है क्या, सॉरी वोल्ट मीटर है क्या। तो यह एक ऐसा यंत्र है जिसकी सहायता से परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर ज्ञात करते हैं। इसे सदैव समांतर क्रम में जोड़ते हैं। तो कहा गया है इसमें कि दो बिंदुओं के बीच किसी परिपथ है और दो बिंदुओं के बीच विभवांतर अगर माप मापना होता है तो वहाँ पे वोल्ट मीटर लगाते हैं और ये हम हमेशा समांतर क्रम में लगाते हैं, ठीक है। और नीचे इसका कुछ लिखा गया है कि नोट, यहाँ पे नोट लिखा गया है कि जो वोल्ट मीटर होता है दो बिंदुओं के बीच के विभव को कम मापता है। ठीक है, जो वोल्ट मीटर होता है ये कुछ गड़बड़ होता है, हमेशा शुद्ध मान नहीं देता है, कुछ कम मान देता है। तो इसको शुद्ध करने के लिए क्या लगाया जाता है, तो विभव मापी। आगे लिखा है विभव मापी, इधर विभव मापी। तो विभव मापी क्या है, किसी परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर को शुद्धतापूर्वक मापने के लिए प्रयोग किए जाने वाले यंत्र को विभव मापी कहते हैं। और इस सिद्धांत क्या है, तो किसी विभवमापी के यल लंबाई के तार के सिरों के बीच लगाया गया विभव V और शून्य विक्षेप स्थिति यक्स हो तो, तो यल लंबाई के तार के सिरों के बीच विभव है V, तो एकांक लंबाई के तार के सिरों के बीच विभव होगा V बटा एल, और यक्स लंबाई के तार के सिरों के बीच होगा V बटा एल इंटू एक्स। यहाँ पे जो है V बटा एल इंटू एक्स होगा। तो एकांक लंबाई के तार में विभव के मान में होने वाले परिवर्तन को विभव प्रवणता कहते हैं। ये तो यहाँ पे ये जो है इसको ऐसे ही रहने देंगे। तो आगे विभव प्रवणता है क्या, तो एक एकांक लंबाई के तार में विभव के मान में होने वाले परिवर्तन को विभव प्रवणता कहते हैं। और विभव प्रवणता को के से दिखाते हैं, और यह है V विभव और एल है लंबाई। तो विभव बराबर क्या होगा, अगर यहाँ से V को पक्षांतर करेंगे तो V बराबर होगा K इंटू एल, और यहाँ पे K है विभव प्रवणता, L है लंबाई या शून्य विक्षेप स्थिति, तो हो जाएगा विभव, विभव बराबर होगा विभव प्रवणता गुणा शून्य विक्षेप स्थिति। आगे क्या है, विभव मापी की सुग्राहिता, कि कितना अच्छा विभव मापी है उसकी सुग्राहिता कैसे नापेंगे। तो विभव मापी की सुग्राहिता जो होता है विभव प्रवणता के व्युत्क्रमानुपाती होता है, अर्थात सुग्राहिता बराबर होता है एक बटा विभव प्रवणता। और सुग्राहिता और विभव प्रवणता का सूत्र है कि V बटा एल, तो सुग्राहिता बराबर हो जाएगा एक बटा में V बटा एल, और इसको जब पलटेंगे तो सुग्राहिता बराबर आएगा एल बटा वी। यह है विभव मापी की सुग्राहिता की कितना अच्छा विभव मापी है इसकी सुग्राहिता निकालने का ये सूत्र है। और आगे इधर एक पॉइंट लिखा गया है कि, और इस पे सवाल भी आता है कि विभव मापी की सुग्राहिता बढ़ाने के लिए क्या करेंगे। तो इधर लिखा गया है विभव मापी की सुग्राहिता बढ़ाने के लिए अधिक लंबाई के तार का प्रयोग करेंगे। ठीक है, और ये विभव मापी का, यहाँ विभव मापी का फिगर बनाया गया है, इसको आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, विभव मापी का उपयोग। तो विभव मापी का उपयोग क्या-क्या है उसको देखते हैं। तो पहला उपयोग लिखा गया है इधर कि सेल का वैद्युत वाहक बल ज्ञात करने के लिए।
तो विभव मापी का पहला प्रयोग है सेल का वैद्युत वाहक बल ज्ञात करना। तो वैद्युत वाहक बल कैसे ज्ञात करते हैं? तो इसका फॉर्मूला है ई बराबर के इंटू एक्स। यहाँ पे के विभव प्रवणता है, एक्स शून्य विक्षेप स्थिति। यहाँ शून्य विक्षेप स्थिति में जो एक्स लंबाई के तार के सिरों के बीच विभवांतर लगाए गए सेल के विद्युत वाहक बल के बराबर होगा। अतः यहाँ पे जो लिखा गया है ई बराबर के इंटू एक्स, तो ई जो है ये वैद्युत वाहक बल है और के है विभव प्रवणता, एक्स है शून्य विक्षेप स्थिति या तार की लंबाई वही। तो ये सूत्र, ये फॉर्मूला है विभव मापी, मतलब सेल के वैद्युत वाहक बल का ज्ञात करना कि ये कैसे ज्ञात किया जाता है सेल का वैद्युत वाहक बल, उसका फॉर्मूला है। दूसरा है कि विभव मापी का उपयोग कहाँ दूसरा करते हैं, तो दो सेलों के वैद्युत वाहक बलों का तुलना करने के लिए इसका उपयोग करते हैं। तो दो सेल का वैद्युत वाहक बल का तुलना कैसे करेंगे, तो ई वन बटा ई टू, यह है सेल का विद्युत वाहक बल, ई वन बटा ई टू बराबर होगा एल वन बटा एल टू। एल वन बटा एल टू क्या है, ये तार की लंबाई है। तो ऐसे तुलना करके सवाल लगा लेंगे। अगला है, अब देख लेते हैं कि वैद्युत सेल किसे कहते हैं आखिर। तो वैद्युत सेल क्या होता है? एक ऐसी युक्ति जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, उसे वैद्युत सेल कहते हैं। आगे है कि वैद्युत सेल का वैद्युत वाहक बल क्या होता है, तो इसको पढ़ेंगे। सेल सहित संपूर्ण परिपथ में एकांक आवेश को ले जाने में सेल द्वारा किया गया कार्य वैद्युत वाहक बल कहलाता है। कि किसी परिपथ में एकांक आवेश को ले जाने में सेल द्वारा जो कार्य किया जाता है उसी को वैद्युत वाहक बल कहते हैं। जैसे यहाँ पे है ई बराबर डब्ल्यू बटा क्यू, तो ये है सेल का वैद्युत वाहक बल का फार्मूला की ई से तो है वैद्युत वाहक बल और डब्ल्यू से किया गया कार्य है, और यहाँ पे क्यू जो है वो एकांक आवेश है। यहाँ पे क्यू जो है एकांक आवेश है, डब्ल्यू किया गया कार्य है और ई है वैद्युत वाहक बल। तो समझें आप कि एकांक आवेश को परिपथ में एक बिंदु से मतलब दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य वही है वैद्युत वाहक बल। अब जब सेल से धारा नहीं ली जाती है, अगर सेल से धारा नहीं ली जाती है तो तो क्या होता है, सेल का वैद्युत वाहक बल विभव के बराबर होता है। अगर सेल कोई है उससे धारा नहीं ली जा रही, अगर उसमें कोई भी परिपथ नहीं जुड़ा है तो जो उसका वैद्युत वाहक बल होगा वो विभव के बराबर होगा, वही कहा गया है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्या होता है, तो इसको देखेंगे। सेल का आंतरिक प्रतिरोध, सेल के अंदर आवेश के प्रवाह में उत्पन्न अवरोध को यहाँ पे देखेंगे। सेल के सेल के अंदर आवेश के प्रवाह में उत्पन्न अवरोध को सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं। यहाँ पे प्रतिरोध, आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं, यहाँ पे अवरोध। तो सेल के अंदर आवेश के प्रवाह में उत्पन्न अवरोध को सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं। इसे गामा से दिखाते हैं, ठीक है, इसे गामा से व्यक्त करते हैं, आंतरिक प्रतिरोध को गामा से व्यक्त करते हैं। और ये किस पर किस पर निर्भर करता है, तो याद रखिएगा ये निर्भर करता है पहला सेल के इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी के समानुपाती। सेल के इलेक्ट्रोड जो होते हैं, इलेक्ट्रोड के बीच के दूरी के समानुपाती, अगर कोई सेल है तो उनके बीच के दूरी के समानुपाती, अगर कोई सेल है उसका ये दो इलेक्ट्रोड है तो इनके बीच का जो दूरी है इस पर समानुपाती रूप से निर्भर करेगा। और विलयन की सांद्रता पर, विलयन की सांद्रता पर भी निर्भर करता है। और इलेक्ट्रोड के विलयन में डूबे हुए क्षेत्रफल पर निर्भर करता है, वो भी व्युत्क्रमानुपाती, मतलब उल्टा निर्भर करता है, इलेक्ट्रोड के विलयन में डूबे हुए क्षेत्रफल पर भी निर्भर करता है। तो यहीं पे ये चैप्टर समाप्त हुआ और ये कुछ फॉर्मूला है चार्जिंग और डिस्चार्जिंग की स्थिति में। तो यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त होता है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।